Dear student, once again welcome back to your own favourite channel Mikky classes. तो बच्चों आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं क्लास नाइन्थ का मैथ, जो कि दोस्तों नंबर सिस्टम है chapter 1, ठीक है। मैथ का जो chapter 1 है नंबर सिस्टम, उसका exercise 1.1 को हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। इसके पहले के वीडियो में मैंने आप लोगों को नंबर सिस्टम का जो इंट्रोडक्शन पार्ट है उसको मैंने कवर कर रखा है। उसमें मैंने सारे पॉइंट सारे फैक्ट को वहाँ पर कवर कर रखा है जो आप लोगों को आगे नंबर सिस्टम में आप लोगों को देखने को मिलने वाले हैं। ओके, तो अगर आप लोग उस इंट्रोडक्टिव पार्ट्स को नहीं देखे हो, उस वीडियो को नहीं देखे हो, तो आप लोगों को मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप लोग जाके उस वीडियो को देख सकते हो। ओके, तो इस वीडियो में मैं exercise 1.1 को पूरा कवर करूंगा, तो आप लोग वीडियो पर लास्ट तक बने रहो और ध्यान से देखिएगा। ओके, तो चलिए यहाँ पर एक एक करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम लोग स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो यहाँ पर दिया है is zero a rational number, can you write it in the form of p upon q where p and q are integers and q is not equal to zero दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्त इसने बेसिकली पूछा है जीरो क्या रेशनल नंबर है या नहीं है। अब जो रेशनल नंबर का जो क्राइटेरिया होता है दोस्त वो क्या होता है, यहाँ पर दे रखा है। रेशनल नंबर जो होते हैं वो पी अपान क्यू के फॉर्म में होते हैं। उसके बाद से यहाँ पर दोस्त पी और क्यू जो होते हैं वो इंटीजर्स होते हैं, मतलब कि वो पॉजिटिव में भी नंबर्स हो सकते हैं, माइनस में भी नंबर्स हो सकते हैं, और वो जो नंबर्स होते हैं जीरो भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर इंटीजर्स का जो आप लोगों का जो यहाँ पर रेशनल नंबर का जो क्राइटेरिया है वो यहाँ पर दे रखा है। और यहाँ पर दिया है q is not equal to zero, मतलब कि यहाँ पर अगर हम लोग p अपान q के फॉर्म में कोई रेशनल नंबर लिख रहे हैं तो ये p और q जो है वो एक इंटीजर्स हो सकता है, मतलब पॉजिटिव निगेटिव और जीरो के फॉर्म में हो सकता है। और जो ये नीचे आप लोगों का डिनोमिनेटर दिया है q, ये जीरो नहीं होना चाहिए, तो जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, और भी अलावा इसके अलावा जीरो के अलावा कोई भी नंबर हो सकता है यहाँ पर नीचे। जैसे कि यहाँ पर हमने बताया था आप लोगों को रेशनल नंबर का जो पी अपन क्यू के फॉर्म में अगर लिखेंगे तो टू अगर हम लोग केवल लिख रहे हैं तो उसके नीचे हम लोग वन लिख सकते हैं, तो वन क्या है, जीरो के बराबर नहीं है। तो यहाँ पर दोस्त ये डिनोमिनेटर ये आप लोगों का पी मान लेते हैं और ये क्यू मान लेते हैं। तो क्यू देखिए यहाँ पर जीरो के बराबर नहीं है, तो यहाँ पर वन है, तो इसको हम लोग रेशनल नंबर में काउंट कर सकते हैं टू अपान वन को। ओके, इसी तरीके से अगर मैंने हमने बताया था आप लोगों को, अगर मान लेते हैं कोई नंबर है फोर अपान एट है, ठीक है, तो ये भी आप लोगों का रेशनल नंबर में ही काउंट होगा, क्योंकि पी और अपान क्यू के फॉर्म में इसको लिखेंगे, पी फोर हो जाएगा और क्यू आप लोगों का एट हो जाएगा। और ये पी और क्यू दोनों ही क्या है, पॉजिटिव में है, और मतलब पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, और क्यू क्या है, ये एट के बराबर है, ना कि जीरो के बराबर। तो यहाँ पर दोस्त फोर अपान एट भी क्या हो जाएगा, रेशनल नंबर हो जाएगा। यहाँ पर हम लोगों को समझना ये है कि जो जीरो है, जो जीरो है वो रेशनल नंबर है या नहीं है। तो जीरो के नीचे हम लोग वन तो लिख ही सकते हैं, और तो हमने बताया था ये पी अपान क्यू के फॉर्म में अब दिख रहा है, ठीक है। जीरो जो है जब जब भी हम इसके नीचे वन लिख दिए बटे के फॉर्म में, तो यहाँ पर पी अपान क्यू के फॉर्म में ये दिख रहा है। अब देखिए यहाँ पर पी के रूप में जो जीरो दिख रहा है वो क्या इंटीजर्स है, तो हाँ, तो वो इंटीजर्स है, मतलब कि जीरो भी क्या है आप लोगों का इंटीजर्स है, तो पी यहाँ पर इंटीजर्स हो गया। और क्यू जो है वो भी देखिए यहाँ पर वन है, तो वन भी आप लोगों का एक इंटीजर्स है, तो पी अपान क्यू मतलब पी और क्यू दोनों इंटीजर्स हो गए, मतलब एक क्राइटेरिया तो इसने फुलफिल किया। और सेकंड क्राइटेरिया क्या है, Q is equal to, Q is not equal to zero, मतलब क्यू जीरो के बराबर है या नहीं है। अगर नहीं है तो यहाँ पर दोस्त ये जो जीरो है ये आप लोगों का रेशनल नंबर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर Q is equal to यहाँ पर दिया है वन, मतलब कि जीरो के बराबर नहीं है वन, मतलब कि यहाँ पर वन है, इंटीजर्स है, तो इसलिए यहाँ पर दोस्त आप लोगों का जो जीरो बाई वन है या जीरो है, ठीक है, वो आप लोगों का एक रेशनल नंबर हो सकता है। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे zero is a rational number, ठीक है, zero is a rational number. Okay, तो ये आप लोगों का पहला क्वेश्चन हो गया जिसका आंसर यहाँ पर जीरो आप लोगों का रेशनल नंबर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी तरफ हम लोग मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आप लोगों का, यहाँ दिया find six rational number between three and four. तो हमने बताया था जो थ्री और फोर है, केवल थ्री और फोर लिखा है तो ये रेशनल नंबर है, क्योंकि इसके नीचे हम लोग वन लिख सकते हैं, three by four, three by one and four by one. अब इसके बीच हम लोगों को रेशनल नंबर फाइंड करने हैं, तो अलग अलग रेशनल नंबर आप लोगों के आ जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो कैसे हम लोग फाइंड करेंगे, तो थ्री अपान वन मतलब कि सिक्स रेशनल नंबर बोला है, तो यहाँ पर सेवन से हम लोग इसके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे। जितने बड़े नंबर से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे उतना उतना ही उसके बीच में जो रेशनल नंबर है उनके बीच में जो आप लोगों के रेशनल नंबर मिलेंगे वो बहुत ही ज़्यादा मिलेंगे। तो यहाँ पर हम लोग सेवन से यहाँ पर मल्टीप्लाई करते हैं ऊपर नीचे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में, तो सेवन से हमने मल्टीप्लाई कर लिया। यहाँ पर थ्री सेवन जा कितना होता है, थ्री सेवन जा आप लोगों का ट्वेंटी वन होता है। ओके, उसके बाद से यहाँ पर वन सेवन जा कितना होता है, तो सेवन सेवन होता है। उसके बाद से यहाँ पर फोर फोर जो है फोर बाई वन उसके न्यूमरेटर और यहाँ पर एक मिनट, यहाँ पर फोर बाई सेवन नहीं है, हाँ इसको मैं हटा देता हूँ। हाँ, उसके बाद से यहाँ पर दोस्तों जो फोर बाई वन है, फोर बाई वन इसके न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में भी हम लोग सेवन सेवन से यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे। तो फोर सेवन जा कितना होता है, तो आप लोगों का होता है ट्वेंटी एट, और सेवन वन जा क्या होता है, तो सेवन होता है। तो यहाँ पर दो नंबर हमको, दो रेशनल नंबर हमको मिले ट्वेंटी वन और ट्वेंटी वन बाई सेवन और ट्वेंटी एट बाई सेवन। तो यहाँ पर देख, यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं ट्वेंटी वन बाई सेवन और यहाँ पर लिख लेते हैं हम लोग ट्वेंटी एट बाई सेवन। अब इसके बीच देखिए कौन कौन से हम लोगों को रेशनल नंबर मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर मिलेगा आप लोगों को ट्वेंटी टू बाई सेवन, फिर से ट्वेंटी थ्री बाई सेवन, फिर से ट्वेंटी फोर बाई सेवन, फिर से ट्वेंटी फाइव बाई सेवन, फिर ट्वेंटी सिक्स बाई सेवन, ठीक है। ये उसके बाद से एक और नंबर मिलेगा, इसको मैं हटा देता हूँ, तो मैं हटा देता हूँ।
ठीक, तो यहाँ पर आप लोगों को एक और नंबर मिलेगा twenty seven by twenty seven by seven, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए एक, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पर सिक्स रेशनल नंबर हमने फाइंड कर लिया ट्वेंटी वन बाई सेवन और ट्वेंटी एट बाई सेवन के बीच। अब ट्वेंटी वन सेवन को हम लोग थ्री बाई वन तो लिख ही सकते हैं, तो मतलब कि थ्री बाई थ्री और फोर के बीच में यहाँ पर जो रेशनल नंबर निकल के आएंगे वो आप लोगों के छः रेशनल नंबर ये रहेंगे, twenty two by seven, twenty three by seven, twenty four by seven and twenty five by seven, twenty six by seven and twenty seven by seven. ये छः रेशनल नंबर आप लोगों के यहाँ पर फाइंड हो जाएंगे। ओके, तो ये रहा सेकंड क्वेश्चन का जो है आंसर। ओके, उसके बाद से चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये रहा, यहाँ पर दिया है find five rational number between three by five and four by five. मतलब कि पिछली क्वेश्चन की ही तरह था, मतलब कि उसमें सिंगल नंबर दे रखा था, उसके नीचे मैंने वन को जो है बटे के फॉर्म में लाया और रेशनल नंबर उस नंबर को बनाया, उसके बाद से उसके बीच में हमने रेशनल नंबर को फाइंड किया। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर पहले से ही रेशनल नंबर के फॉर्म में है, तो उसके बाद से यहाँ पर पूछ रहा है इसके बीच जो है फाइव रेशनल नंबर कौन कौन से होंगे। तो चलिए यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं, पहले तो लिखेंगे थ्री बाई फाइव, उसके बाद से इधर लिखेंगे हम लोग फोर बाई फाइव। इसके बीच में हमको रेशनल नंबर फाइंड करने हैं कितने, five, one two three four five. Okay, तो फाइव हमको इसके बीच में मतलब कि रेशनल नंबर को फाइंड करना है। तो यहाँ पर दोस्त हम लोग सिक्स से हम लोग न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर थ्री बाई फाइव है और इसको ऊपर नीचे हम लोग जो है सिक्स से मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो सिक्स से मल्टीप्लाई जब करेंगे तो थ्री सिक्स जा कितना होता है, यहाँ पर आप लोगों का हो जाएगा एट्टीन अपॉन फाइव सिक्स जा कितना होता है, आप लोगों का हो जाएगा थर्टी। ओके, उसके बाद यहाँ पर फोर बाई फाइव जो है इसके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में हम लोग भी सिक्स से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो फोर सिक्स जा कितना होता है, तो आप लोगों का हो जाएगा, आप लोगों का फोर सिक्स जा छः चौको चौबीस और बटे छः पंजे आप लोगों का तीस हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पर आप लोगों का दो रेशनल नंबर यहाँ पर फाइंड कर लिया हमने, जिसका डिनोमिनेटर हमने सेम भी कर लिया थर्टी थर्टी। तो यहाँ पर हो जाएगा अट्ठारह बटे तीस और यहाँ पर हो जाएगा आप लोगों का चौबीस बटे तीस। ओके, अब इसके बीच हम लोगों को कितने रेशनल नंबर मिलेंगे, तो यहाँ पर देख लीजिए उन्नीस बटे तीस मिल जाएगा, इससे बीस बटे तीस मिल जाएगा, उसके बाद से इक्कीस बटे तीस मिल जाएगा, फिर से बाईस बटे तीस मिल जाएगा, उसके बाद से तेईस बटे तीस यहाँ पर मिल जाएगा। मतलब कि यहाँ पर देखिए एक तो ये मिल गया वन टू, फिर से थ्री, फिर से फोर, फिर से फाइव। ठीक है, मतलब कि फाइव रेशनल नंबर हमने फाइंड कर लिया three by five and four by five के बीच में। तो, तो उन्नीस बटे तीस, फिर बीस बटे तीस, फिर इक्कीस बटे तीस, फिर बाईस बटे तीस, उसके बाद से तेईस बटे तीस। यहाँ पर फाइव रेशनल नंबर हमने फाइंड कर लिया। तो इस तरीके से दोस्त रेशनल नंबर, अगर दो रेशनल नंबर दिए गए हैं उनके बीच में रेशनल नंबर को फाइंड करना है, तो यहाँ पर दोस्त आप लोग इस टाइप से आप लोग जो है रेशनल नंबर को फाइंड कर सकते हो। ओके, उसके बाद से चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये स्टेटमेंट वाली क्वेश्चन है, इसमें हम लोगों को बताना है कि कौन सा ट्रू है कौन सा फॉल्स है।
तो यहाँ पर देखिए दिया है state whether the following statement are true और false, give reasons for your answers. मतलब यहाँ पर ट्रू फॉल्स बताना भी है, लेकिन उसके साथ हमको रीजन भी बताना है कि मतलब ऐसा क्यों हो रहा है। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है every natural number is a whole number. हमने आप लोगों को क्या बताया था, जो नेचुरल नंबर्स होते हैं, जो नेचुरल नेचुरल नंबर्स होते हैं वो क्या होते हैं, one two three four five, उसके बाद डॉट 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 इन्फानाइट तक हम लोग जाते हैं, ठीक है। तो ये नेचुरल नंबर होते हैं, आगे कितने भी नंबर्स हो सकते हैं वो सारे नेचुरल नंबर्स में आएंगे। उसके बाद से हमने बताया था होल नंबर, होल नंबर में क्या होता है, जो नेचुरल नंबर होते हैं वो तो ऐसे होते ही हैं, ठीक है, डॉट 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 यहाँ पर इन्फानाइट तक कितने भी नंबर जा सकते हैं, लेकिन इसके आगे क्या जुड़ जाता है, जीरो जुड़ जाता है, तो उसको होल नंबर हम लोग कहते हैं। यहाँ पर दिया है every natural number is a whole number, मतलब कि जितने भी नेचुरल नंबर हैं one two three four five dot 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 infinite तक, वो सारे होल नंबर हैं। तो हाँ बिल्कुल ये होल नंबर है, क्योंकि यहाँ पर देखिए होल नंबर में ये one two three four five यहाँ पर इन्फानाइट तक पूरा दिख रहा है। बस एक चीज़ है, यहाँ पर जीरो जुड़ गया है, तो यहाँ पर इसलिए आप लोगों का यहाँ पर आप लोगों का नेचुरल नंबर जो है one two three four five इसमें है, तो नेचुरल नंबर होल नंबर हो सकता है, ठीक है। लेकिन अगर यहीं पर पूछ लिया जाए होल नंबर, सारे होल नंबर नेचुरल नंबर होंगे तो नहीं होंगे, क्योंकि जीरो आप लोगों का नेचुरल नंबर में नहीं है, तो इस वजह से सारे होल नंबर नेचुरल नंबर में नहीं आएंगे। ओके, तो यहाँ पर उल्टा अगर करेंगे तो यहाँ पर फॉल्स हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर दिया है every natural number is a whole number, तो ये बिल्कुल ट्रू है। ओके, उसके बाद से सेकंड देखते हैं every integer is a whole number. अब हमने बताया था इंटीजर्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, पॉजिटिव भी हो सकते हैं, निगेटिव भी हो सकते हैं, और यहाँ पर होल नंबर में जीरो भी हो सकता है। ओके, तो every integer is a whole number, तो एवरी इंटीजर क्या होते हैं, एवरी इंटीजर में आप लोगों का माइनस भी आता है, माइनस भी आता है, तो माइनस तो होल नंबर में आएगा नहीं, होल नंबर में आप लोगों का जीरो आता है, वन आता है, टू, सारे पॉजिटिव आते हैं। तो यहाँ पर जो एवरी इंटीजर्स हैं पॉजिटिव तो आ जाएगा होल नंबर में, जीरो भी आ जाएगा होल नंबर में, लेकिन यहाँ पर निगेटिव जो है वो होल नंबर में नहीं आएगा, तो इस वजह से ये क्या हो जाएगा आप लोगों का फॉल्स हो जाएगा। ओके, फॉल्स हो जाएगा। अब यहीं पर अगर कहा होता दोस्त सारे होल नंबर इंटीजर्स हो सकते हैं कि नहीं हो सकते हैं, तो ये बिल्कुल सही है, सारे इंटीजर्स जो, सारे होल नंबर जो हैं वो इंटीजर्स में आ सकते हैं, ठीक है, तब आप लोगों का यहाँ पर ट्रू हो सकता था। यहाँ पर उसके बाद से नेक्स्ट जो है आप लोगों का वो है every rational number is a whole number, whole number, ठीक है, every rational number is a whole number. तो रेशनल नंबर में क्या आएगा आप लोगों का, आप लोगों का रेशनल नंबर में टू बाई फोर भी आ जाएगा, थ्री बाई फोर भी आ जाएगा, आप लोगों का सेवन भी आ जाएगा, ठीक है, सेवन के नीचे हम लोग वन लिख के उसको रेशनल नंबर में बना सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर दिया है every rational number is a whole number, तो होल नंबर में आप लोगों का आ जाता है जीरो। ओके, तो यहाँ पर अगर टू बाई फोर की मैं बात करूँ तो टू बाई फोर जो है रेशनल नंबर में है, लेकिन इसको हम लोग होल नंबर नहीं कह सकते हैं, तो यहाँ पर इसलिए इस ये भी फॉल्स हो जाएगा। ओके, लेकिन यहाँ पर अगर सेवन की बात करें तो सेवन के नीचे हम लोग वन लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर सेवन अगर दिया है तो सेवन मतलब कि कुछ नंबर ही हैं ऐसे जो होल नंबर हो सकते हैं, कुछ ही रेशनल नंबर ऐसे हैं जो होल नंबर में हो सकते हैं। लेकिन अगर फ्रैक्शन के फॉर्म में कोई भी रेशनल नंबर दिया है, जैसे फोर बाई फाइव हुआ, सेवन बाई एट हुआ, ठीक है, इस फॉर्म में अगर है तो वो दोस्त आप लोगों का होल नंबर नहीं हो सकता। होल नंबर में zero one two three four five ऐसे आते हैं। अगर आप लोगों का डिनोमिनेटर में वन है तब हो सकता है होल नंबर, नहीं तो इस फॉर्म में अगर है डिनोमिनेटर में वन के अलावा कोई और दूसरा नंबर है, ठीक है, तो यहाँ पर होल नंबर में उसको हम लोग काउंट नहीं करेंगे। ओके, तो यहाँ पर ये भी आप लोगों का फॉल्स हो जाता है। ठीक, तो ये चार क्वेश्चन थे आप लोगों के exercise 1.1 में, आ, तो इसको मैंने आप लोगों को सॉल्व करवाया। अगर आप लोगों को दोस्त वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो थोड़ी हेल्पफुल साबित हुई हो आप लोगों के लिए, तो दोस्त वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें दोस्त, ताकि आप लोगों को मैं आगे ऐसे ही वीडियो प्रोवाइड कर सकूं और आप लोगों का हेल्प कर सकूं। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज में 1.2 में। तब तक के लिए दोस्त धन्यवाद।